नमस्कार, स्वागत है आपका हिंद भारत के खास प्रोग्राम अजब गजब कहानी में और मैं हूं आपके साथ अक्षरा आर्या। हमारे देश भारत में ऐसे कई राजा महाराजा थे जो अपने किसी खास वजहों से मशहूर रहे हैं। ऐसे ही एक राजा थे पटियाला रियासत के महाराजा भूपिंदर सिंह, जिनकी रंगीन मिजाजी के किस्से तो पूरी दुनिया में लोकप्रिय हैं। 12 अक्टूबर 1891 को जन्मे भूपिंदर सिंह महज 9 साल की ही उम्र में राजा बन गए थे। हालांकि जब वो 18 साल के हुए तब उन्होंने अपना कार्यभार संभाला था और पटियाला पर 38 सालों तक राज किया। आइए जानते हैं महाराजा भूपिंदर सिंह की जिंदगी के बारे में कुछ रोचक बातें जो आपको हैरान कर सकती हैं। महाराजा भूपिंदर सिंह की रंगीन मिजाजी का जिक्र दीवान जर्मनी दास ने अपनी किताब महाराजा में विस्तार से किया है। उनके मुताबिक राजा ने पटियाला में लीला भवन रंगरलियों का महल बनवाया था, जहां सिर्फ बिना कपड़ों के ही लोगों को एंट्री मिलती थी। यह महल पटियाला शहर में भूपिंदर नगर जाने वाली सड़क पर बाहर दरी बाग के करीब बना हुआ है। deewan jarmanindaas के मुताबिक महल का एक खास कमरा जो प्रेम मंदिर कहलाता था, महाराजा के लिए रिजर्व था, यानी उस कमरे में उनके अलावा और कोई नहीं जा सकता था। बिना उनकी इजाजत के इस कमरे में राजा के भोग विलास का पूरा इंतजाम रहता था। उनके महल के अंदर एक बड़ा सा तालाब था जिसे स्विमिंग पूल कह सकते हैं। उसमें एक साथ लगभग 150 लोगों के नहाने की व्यवस्था थी। राजा अक्सर यहाँ पार्टियां दिया करते थे जिसमें वे अपने चहेतियों और प्रेमिकाओं को बुलवाते थे। इसके अलावा महाराजा के कुछ खास लोग भी पार्टी में शामिल हुआ करते थे। ये लोग तालाब में खूब तैरते, नहाते और अय्याशियां करते थे। इतिहासकारों के मुताबिक महाराजा भूपिंदर सिंह की 10 रानियों समेत कुल 365 रानियां भी थीं, जिनके लिए पटियाला के भव्य महल बनवाए गए थे। इन महलों में रानियों के स्वास्थ्य की जांच के लिए हर वक्त चिकित्सा विशेषज्ञों की टीम भी मौजूद रहती थी। deewan jarmanindaas के मुताबिक महाराजा के 10 पत्नियों से 83 बच्चे हुए थे, जिसमें 53 बच्चे ही जिंदा रह पाए थे। कहते हैं कि महाराजा के महल में हर रोज 365 लालटेनें जलाई जाती थीं और हर लालटेन पर उनकी 365 रानियों के नाम लिखे हुए थे। जो लालटेन सुबह पहले बुझती थी, राजा उस लालटेन पर लिखी रानी के नाम को पढ़ते थे और फिर उसी के साथ वे रात गुजारते थे। रंगीन मिजाजी के अलावा महाराजा भूपिंदर सिंह और भी कई चीजों के लिए दुनिया भर में मशहूर थे।
उनके पास विश्व प्रसिद्ध पटियाला हार था, जिसे आभूषण बनाने वाली मशहूर कंपनी ने बनाया था। कहते हैं कि इसमें उनतीस सौ से ज्यादा हीरे और कीमती रत्न जड़े हुए थे। उस हार में उस समय का दुनिया का सातवां सबसे बड़ा हीरा जड़ा हुआ था। साल 1948 के आसपास पटियाला के शाही खजाने से यह बेशकीमती हार गायब हो गया था और कई सालों के बाद उसके अलग-अलग हिस्से कई अन्य जगहों पर मिले थे। शायद आपको पता ना हो कि मशहूर पटियाला पैग भी महाराजा भूपिंदर सिंह की ही देन है। कहते हैं कि उनके पास 44 रोल्स रॉयस कारें थीं, जिसमें से 20 कारों का काफिला रोजमर्रा के कामों में इस्तेमाल होता था। आपको जानकर हैरानी होगी कि महाराजा भूपिंदर सिंह भारत के पहले ऐसे शख्स थे जिनके पास अपना खुद का विमान था, जिसे उन्होंने साल 1910 में ब्रिटेन से खरीदा था। अपने विमान के लिए उन्होंने पटियाला में हवाई पट्टी भी बनवाई थी। फिलहाल अजब गजब कहानी में बस इतना ही। ऐसे ही रहस्यमय और रोचक जानकारी के लिए देखते रहिए हिंद भारत।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारा चैनल हिंद भारत और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।